आम का मौसम है और आइसक्रीम तो बड़े ही मज़े की लगती है। आम की आइसक्रीम बनाएंगे मिक्सर ग्राइंडर में बिना कस्टर्ड पाउडर या कॉर्नफ्लावर के। तो ये आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले आम को छील कर काट लेंगे। मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के हापुस आम लिए हुए हैं। आप चाहें तो कोई और मीठा आम भी ले सकते हैं। आम को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। आम को काट कर इसे एक कंटेनर में डाल देंगे और इसे रख देते हैं फ्रीज़र में। इसे ओवरनाइट फ्रीज होने देंगे या तो फिर आप इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज कर लीजिए। इसी तरह से हम दूध को भी फ्रीज कर लेंगे। दूध को मैंने पहले से गर्म करके ठंडा कर लिया है। इसे आइस ट्रे में डाल देंगे और इसे भी रख देते हैं हम ओवरनाइट या पाँच से छः घंटे के लिए रख लीजिए फ्रीज होने तक। आम जब फ्रीज हो जाए इसे डाल लेंगे ग्राइंडिंग जार में। इस तरह आइसक्रीम बनाने से ये होगा कि फ्रीज करने के बाद आइसक्रीम को आपको फिर से ग्राइंड नहीं करना पड़ेगा। ये बहुत ही क्रीमी और बिना आइस क्रिस्टल्स के बनकर रेडी होगी। तो सारा आम डाल देने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा cup condensed milk. Condensed milk अगर ना हो तो इसकी जगह पर आप आधा कप दूध का पाउडर डाल लीजिए और आधा कप ही चीनी डाल लीजिए। आधा कप मैं इसमें डाल रही हूँ घर की दूध की मलाई। आप चाहें तो Fresh Cream जो रेडीमेड आती है वो भी आप डाल सकते हैं। तो मलाई डालने के बाद हमें डालना है दूध जिसे हमने फ्रीज कर लिया है। तो पाँच से छः क्यूब मैं यहाँ पर दूध का डाल रही हूँ। अब बस ढक्कन लगाना है और फटाफट से इसे हमें ग्राइंड करना है। ग्राइंड हम बस पल्स पर करेंगे इसे, यानी कि थोड़ा सा ग्राइंड करके हमें रुक जाना है। एक साथ हमें इसे लगातार ग्राइंड नहीं करना है। तो करीब पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इसे घुमाएंगे, फिर बंद कर देंगे। इस तरह से इस मिक्सचर को पूरा हम ग्राइंड हो जाने देते हैं। अब ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा सा मिक्सचर बनकर रेडी हो गया है बिना आइस क्रिस्टल्स के। अब आइसक्रीम को कंटेनर में डालने के बाद इसे टैप कर लेंगे, अच्छी तरह से ये सारी जगह फैल जाए। इसके बाद हम छोटे-छोटे आम के टुकड़े डाल लेते हैं। क्लिंग रैप से या कोई प्लास्टिक शीट से हम इसे इस तरह से सील कर लेंगे ताकि ऊपर की तरफ आइस क्रिस्टल्स ना हो। अब इसे हम फ्रीज कर लेंगे। इस आइसक्रीम को आपको ज़्यादा नहीं फ्रीज़ करना पड़ेगा, बस तीन से चार घंटों के लिए आप इसे फ्रीज़ कर लीजिए। तो तीन घंटे के लिए मैंने इसे फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लिया है। अब मैंगो की बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनकर रेडी हो गई है सर्व करने के लिए। बहुत क्रीमी, बेहद टेस्टी, फटाफट से बन जाने वाली, बिना कॉर्नफ्लावर या कस्टर्ड पाउडर के ये बढ़िया सी आम की आइसक्रीम बनकर रेडी होती है।